उधारण साथ दस विद्यार्थियों की उंचाई सेंटीमीटर में निम लिकित हैं 117, 106, 123, 110, 125, 112, 115, 102, 100, 115 इन आकडों की माधिका ज्याद किजिए हल माधिका ज्याद करने के लिए आकडों को सबसे पहले बढ़ते हुए क्रम में रखना होंगा सव, 102, 106, 110, 112, 115, 115, 117, 123, 125 यहाँ प्रेक्षणों की संक्या सम है इसलिए ना ही पांचवा पद प्रेक्षणों के बिलकुल मध्य है और ना ही छटा पद प्रेक्षणों का मध्य पद यानि माधिका पांचवे और छटवे पद के मध्य में है अता ऐसी परिस्थिती में प्रेक्षणों के मध्य में पढ़ने वाले दोनों पद का उसात ही माधिका होती है इस उधारण में पांचवा पद है पांचवा पद हमारे पास है पांचवा पद बराबर एक सो बारा सेंटी मीटर उसी तरह से छटा पद हमारे पास है एक सो पंदरा सेंटी मीटर अब हम जानते हैं कि माधिका का जो सूत्र है माधिका बराबर होता है यहाँ पे हम पांचवा पद और छटवा पद जोड़ेंगे पांचवा पद धन छटा पद बटा दो अब हमारे पास पांचवा पद जो है हमने एक सो बारा सेंटी मीटर लिया है और छटा पद जो है हमारा एक सो पंदरा सेंटी मीटर बटा दो और इसका योग हमारा 227 बटा दो को जब हम भाग करेंगे तो 113.5 सेंटी मीटर हमें प्राप्त हुआ इस तरह से हम कह सकते है कि माध्य का हमने 113.5 सेंटी मीटर ग्याद किया इन आकडो की माध्य का 113.5 सेंटी मीटर है यानि जब प्रेक्षणों की कुल संख्या सम हो तब माध्य का को ऐसा समझा जा सकता है माध्य का बराबर एन बटा दोवा एन बटा दोवा पद और क्यूंकि हमने 5 पदन 6 पद बट्टा दो लिया था तो यहां पे N बटदोवपद धन N बटदोधन 1 पद बटदो अभी तक हमने दिये हुए प्रेक्षणों की माध्धिका निकाली अब दी हुई माध्धिका का प्रयोक कर अज्याद प्रेक्षणों का मान पता करेंगे